जय हिंद, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे, फिट होंगे और फर्स्ट क्लास होंगे। SSC Exam Mantra में आपका एक बार फिर से आपका अपना रोहित भाई स्वागत करता है। और देखो यार, किस प्रकार से कितनी मेहनत करके ब्रेक में छत पर आकर के मुझे आपके लिए वीडियोस रिकॉर्ड करनी पड़ रही हैं। बहुत स्ट्रगल है यार लाइफ में, है ना। खैर कोई बात नहीं, आपके लिए सब न्यौछावर है यार। तो आज की वीडियो में जो मैं बात करने वाला हूँ वो करने वाला हूँ कि SSC GD जो नई भर्ती आ रही है, बहुत बड़ी भर्ती आने वाली है, उसके लिए बेस्ट स्ट्रेटजी क्या रहनी चाहिए और किन किन सब्जेक्ट्स को आप किन टीचर्स से पढ़ सकते हैं जिससे कि एक अच्छा स्कोर करके आप सिलेक्शन ले सकते हैं इस बार की भर्ती में। ठीक है, तो इसी वीडियो को शुरू करेंगे और अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। ठीक है, और साथ ही साथ इंस्टाग्राम पर अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मुझे फॉलो करके मेरे से पर्सनल मैसेज आप मुझे कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है आई रोहित यू के जीरो वन। ठीक है, तो आप इस पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। मैं कोशिश करता हूँ कि आपके सभी मैसेज का जवाब दूँ, कोई कोई रह जाता होगा तो कमेंट सेक्शन में मैं भी मैं सबको रिप्लाई कर देता हूँ। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं आगे और करते हैं इस वीडियो को शुरू। आप सभी जानते हैं इस साल जो अभी भर्ती हुई थी 2023 में, जीडी का जो सिलेबस था वो चेंज हुआ था। 20 क्वेश्चन पर क्वेश्चन 2 मार्क्स का था, 4 सेक्शन हैं, मैथ्स, रीजनिंग, जीएस और हिंदी और इंग्लिश में से कोई एक सब्जेक्ट था पहले। अब क्या होने वाला है कि कुछ और नई लैंग्वेजेस को, जो रीजनल लैंग्वेजेस हैं उनको भी ये ऐड इस बार ये कर सकते हैं, यानी कि हिंदी इंग्लिश के अलावा जैसे बंगाली है और आपका तेलुगु, तमिल, इस प्रकार से जो लैंग्वेजेस हैं इनको भी इस बार हो सकता है कि ऐड कर दें, तो जो नोटिफिकेशन आएगा उससे आपको पता चलेगा। अब बात करते हैं कि जो भी फ़िलहाल अभी के टाइम पर जो कंडीशन है उसके अकॉर्डिंग हम चलते हैं कि किस प्रकार से तैयारी की जाए। सबसे पहले तो अगर आप बिल्कुल बेसिक हैं, जीरो हैं, तो या आपके पास दो ऑप्शन बनते हैं। सबसे पहले तो आप जो है किसी का भी एक बैच पूरा जो कंप्लीट कोर्स आता है वो आप परचेज कर सकते हैं, और उस फील्ड में, जीडी के फील्ड में खास करके कांस्टेबल लेवल पर जो फेमस आजकल चल रहे हैं वो हैं रोज़गार विद अंकित, आप उनका बैच ले सकते हैं और देख सकते हैं। हालांकि मैंने कभी बैच उनका नहीं लिया, लेकिन यूट्यूब पर उनकी जो एनालिसिस हैं वो सब मैंने काफ़ी कुछ देखा है और हेल्प भी मुझे उनसे काफ़ी मिलती रही है। तो आप चाहें तो अगर आपको कुछ नहीं आता है तो आप वो बैच ले सकते हैं, यानी कि पूरी गाइडेंस आपको एक साथ मिल जाएगी। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि हर सब्जेक्ट का आपको एक स्पेशलाइजेशन आपको हो और थोड़ा बड़े लेवल पर आप तैयारी करें, तो आप हर सब्जेक्ट को अलग अलग टीचर से पढ़ सकते हैं। जैसे कि मैं अपना पर्सनल बताऊं तो मैंने आदित्य रंजन सर से मैथ्स क्वांट पढ़ी है, और अगर मैं आपको जीएस बताऊं तो वो मैंने खान सर जो हैं पटना वाले, उनसे मैंने जीएस पढ़ी है। अब रीजनिंग रीजनिंग ऐसा है कि कोई ज़्यादा हार्ड सब्जेक्ट नहीं है और एसएससी में काफ़ी आसानी जीएस आती है। मेरे फोर्टी में से फोर्टी मार्क्स थे रीजनिंग में। तो वो आप किसी आप आ, सारे टॉपिक्स एक बार नोट कर लीजिए कि क्या क्या टॉपिक्स आने वाले हैं, और हर टॉपिक की वीडियो देख करके आप प्रैक्टिस कर लीजिए। बहुत आसान है रीजनिंग एसएससी में आने वाली जो है। सीजीएल में थोड़ा सा इन्होंने रीजनिंग का लेवल थोड़ा हार्ड कर दिया ज़रूर, बट बाकी तो आसानी है, जो ज़्यादा हार्ड आती नहीं है। बात करते हैं जीएस की, तो जीएस एक काफ़ी गेम चेंजिंग रहता है, रोल काफ़ी है जीएस का। अब पहले कुछ साल पहले, एक साल पहले तक जीएस ऐसी आती थी कि बहुत ज़्यादा हार्ड आती थी, तो लोग सोचते थे यार जीएस पढ़ो ना पढ़ो बात एक ही है, कुछ फ़ायदा तो होना है नहीं, मैं पढ़ूँ ना पढ़ूँ नंबर तो फिर भी वही है, उतने ही आने हैं, चालीस में से पंद्रह बीस नंबर पंद्रह आने हैं, दस आने हैं, ये आने हैं, ऐसा हम सोचते थे पहले, ठीक है, पचास में से दस पंद्रह ही आने हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं है, जीएस के जो लेवल है उसको थोड़ा सा इन्होंने डाउन किया है। कुछ हम देख रहे हैं पिछले एक साल से, इस साल जो एग्जाम हुए हैं खास करके जीएस का लेवल डाउन हुआ है। अगर आप पिछले साल के जीडी का जीएस देखें या सीजीएल सीपीओ का जीएस देखें पिछले सालों के, तो उसमें और आज के जो जीएस आ रही है उसमें काफ़ी अंतर है। अगर आप पढ़ के जाएंगे तो यकीनन आप एक अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो जीएस मैंने खान सर से पढ़ी थी, आप जिसको आप अच्छा लगे, जिस भी टीचर से आप पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, और बाकी आर डब्ल्यू ए से आप कर सकते हैं ये चीज़, ठीक है। उसके अलावा बात करें अगर हम आपके इंग्लिश और हिंदी की, तो हिंदी में मुझे लगता है कुछ खास हिंदी में है नहीं। आप एक बुक आती है आर डब्ल्यू ए की, आप उस बुक को ले सकते हैं। पिछले साल जो हिंदी आती थी और इस साल जो हिंदी आती थी उसमें कोई अंतर नहीं था, सेम था। वर्ड जो आपकी शब्द भंडार होता है उसके ऊपर बेस्ड ही क्वेश्चंस आते हैं, आपके वर्तनी, आपके विलोम शब्द, आपके पर्यायवाची, मेन यही चीज़ आती है, बहुत सिंपल। लेकिन इस बार थोड़ा सा हिंदी का पैटर्न चेंज हुआ था और एक दो क्वेश्चन जो है वो व्याकरण से संबंधित भी आए थे, एक या दो क्वेश्चन, बस ज़्यादा नहीं। तो ज़्यादा उसके लिए भी दिमाग ख़राब करने की जरूरत नहीं है, अच्छा स्कोर आप कर लोगे। अब बेसिक कहीं से भी पढ़ लो, किसी की वीडियो देख लेना व्याकरण से संबंधित, या जो आपके आर डब्ल्यू की कोई वीडियो होगी व्याकरण से संबंधित एक, एक वो वीडियो देख लेना। बाकी तो आप किताब से पर्यायवाची, विलोम शब्द ये पढ़ ही सकते हैं। उसके अलावा इंग्लिश की बात करें, इंग्लिश कहाँ से करें, क्या करें। देखो अगर आप इंग्लिश बैकग्राउंड से हैं, आप पहले से एग्ज़ाम देते आ रहे हैं इंग्लिश का, तो बढ़िया है। अदरवाइज़ मैं कहूँगा कि आप हिंदी ऑप्ट करें। इंग्लिश का ऐसा है कि इंग्लिश भी बहुत यहाँ पर सिंपल है। मैंने सीपीओ का जो अब इस बार हुआ था दो हज़ार तेईस में जो अभी हुआ है सीपीओ का, वहाँ पर मेरे वन सिक्सटी मार्क्स थे मेंस में, टायर टू में। फाइनल मेरिट में मैं आउट हो गया था वन पॉइंट फाइव से। लेकिन इंग्लिश जो है वो काफ़ी आसान लेवल की आती है अगर आपकी वोकैब अच्छी है तो। उसके अलावा कुछ खास है नहीं इंग्लिश में, बहुत सिंपल साधारण तौर पर आती है। रूल्स आप रूल्स भी आप अगर उन्हें एक बार पढ़ लेते हैं, एक बार गो थ्रू हो जाते हैं, तो उसके बाद आप जब क्वेश्चन देखते हैं तो ऑटोमेटिकली आपको पता चल जाता है कि इसमें क्या एरर है या क्या इंप्रूवमेंट आपको इसमें करना है। डायरेक्ट, इनडायरेक्ट, एक्टिव, पैसिव, वो क्या है, यही सब है। बहुत साधारण सी चीज़ें हैं इंग्लिश की भी, कोई हार्ड तो है नहीं, ठीक है। तो ये सब चीज़ है भाई। फिर भी अगर आपको कुछ नहीं आता है या आपको ज़रूरत है कि एक पूरा मुझे एक जगह पर सब कुछ मिल जाए, तो उसके लिए आप किसी टीचर का जो पूरा बैच चलता है ना, कंप्लीट कोर्स, वो आप ले लो, मैं तो कहूँगा उससे बेहतर आपके लिए और कुछ नहीं रहेगा। उसके अलावा भी कैरियर बिल है और आपका रैंकर्स गुरुकुल है, इस प्रकार से भी कई चैनल्स हैं। रैंकर्स गुरुकुल का तो शायद जीडी के लिए नहीं होगा, बट हाँ कैरियर बिल का आता है बैच, और भी हैं कई सारे चैनल्स वो भी लाते हैं, तो आप किसी के भी हेल्प से कर सकते हैं। एक बात आपको बताना चाहूँगा, देखो पढ़ाई आप कितना भी कर लो, कितने भी वीडियोज़ देख लो, उससे उतना फ़ायदा नहीं होगा जितनी ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। प्रैक्टिस जितने भी प्रीवियस ईयर है वो सब करो, C G L, C H S L, C P O, जो भी आपको क्वेश्चन पेपर मिल रहा है ना भाई, सब सॉल्व कर लो, उसी में ही आपका फ़ायदा है।
कंपटीशन बहुत ज़्यादा हाई है यार जनरल एरिया में, खास करके यूपी, हरियाणा, राजस्थान, इन स्टेट्स का तो और भी ज़्यादा हाई कंपटीशन है। अब देखो एक सौ चौंतीस चौंतीस पैंतीस पैंतीस पर आपको बी एस एफ इस बार मिली है, इतनी high cut off one sixty में से, तो कट ऑफ बहुत हाई जाती है। आपको भी ज़रूरत है कि बहुत अच्छी तरीके से तैयारी करें तभी कुछ हो पाएगा, वरना मुश्किल है। बॉर्डर एरिया से हूँ, नक्सल एरिया से हूँ, तब तो वहाँ थोड़ा कंपटीशन कम होता है, लेकिन जनरल एरिया कैंडिडेट्स के लिए बहुत मुश्किल पड़ता है। तो यार मेहनत करनी पड़ेगी, जी जान लगानी पड़ेगी, झोंकनी पड़ेगी अपनी ताकत, तभी कुछ हो पाएगा यहाँ पर, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी बात समझ आई होगी और आप उस डायरेक्शन में सही तरीके से मेहनत आप करेंगे। और किसी भी पोर्शन को ये नहीं सोचना कि यार ये नहीं आएगा, करना सब है भाई, सब पढ़ना है, अभी टाइम है, तो आप पूरी मेहनत से शिद्दत से तैयारी कीजिए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखूँगा, तब तक के लिए विदा चाहूँगा आपसे, फिर आएगी वीडियो अगली, ठीक है। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। सी आर पी एफ ट्रेनिंग से रिलेटेड, सी और S S C G D C की तैयारी से रिलेटेड जो भी आपको जानकारी चाहिए वो आपको यहीं इस चैनल पर मिलेगी, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय श्री राम, जय हिंद।